तो हेलो गाइस, कैसे आप सभी लोग, स्वागत है एक और न्यू गेम प्ले में। और आज हम दोबारा से खेलने जा रहे हैं last day rules survival. तो दोस्तों आज का वीडियो होने वाला है टिप्स एंड ट्रिक्स पर, ठीक है। तो आज का मेन टॉपिक होगा कि सर्वर से हम कुछ भी ऑपरेशन बेस में कैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं, इसी के ऊपर आज का वीडियो है। तो इसलिए वीडियो पूरा देखना ताकि आप सबके समझ में आ जाए कि कैसे सब कुछ हम ट्रांसफ़र कर सकते हैं सर्वर से ऑपरेशन बेस में। तो देखो ट्रांसफ़र करना बिल्कुल आसान है सर्वर से कुछ भी, लेकिन उसके लिए एक चीज़ की ज़रूरत पड़ेगी जो है मेल बॉक्स। तो मेल बॉक्स अगर आपके ओपन है तब तो आप ऑपरेशन बेस में लगा सकते हैं, ये ऑपरेशन बेस में लगेगा और कहीं पे नहीं। और अगर आपके ओपन नहीं है तो आप एक काम कीजिए, अपने किसी भी फ्रेंड को बुला के और इसे लगवा लीजिए अपने ऑपरेशन बेस में। किसी न किसी फ्रेंड के तो ओपन होगा यार, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो दोस्तों अभी मैंने भी अपने ऑपरेशन बेस में मेल बॉक्स लगवा रखा है, ठीक है ना। तो ये मेरे ओपन नहीं है, तो इसलिए मैंने अपने एक दोस्त को बुला के और मतलब इसको लगवाया था, ठीक है। तो किधर की साइड में है यार मेल बॉक्स, ओके तो ये रहा। तो मतलब इस तरह का दिखाई देता है मेल बॉक्स, और आप सर्वर से कुछ भी ट्रांसफ़र करोगे ना तो वो इसी में आप कलेक्ट कर सकते हो, ठीक है। तो ये है मेन टॉपिक की लूट आपको इसी में मिलेगी, ठीक है। यही दे सकता है आपको, और कुछ भी मतलब और कहीं पे नहीं मिलेगी, सिर्फ इसी से आप कलेक्ट कर सकते हो। तो कई लोग मतलब ये भी बोलते हैं कि यार भाई हमने लूट ट्रांसफ़र तो कर दी लेकिन वो हमें मिली नहीं। तो वो दिक्कत ये होती है, आपने मेल बॉक्स नहीं लगाया ऑपरेशन बेस में तो मिलेगी कहाँ पे भाई, और कहीं पे कोई ऑप्शन ही नहीं है। तो इसलिए पहले मेल बॉक्स लगाओ, उसके बाद में आपको सब कुछ मिल जाएगा, कलेक्ट आप कर पाओगे। अब दोस्तों देखो ट्रांसफ़र कैसे करते हैं यह भी मैं आपको एक सर्वर में जाके दिखा देता हूँ। अब वैसे मैं सोशल सर्वर में जाऊँगा, ठीक है, दिखाने के लिए सिर्फ, क्योंकि अगर मैं ऑफिशियल सर्वर में जाता ना तो कुछ भी ऑफिशियल सर्वर में मिलता ही नहीं है, सब कुछ लूटेड रहता है। तो इसलिए मैंने एक सोशल सर्वर चुना ताकि आप सभी को मतलब दिखा पाऊँ यार। तो जैसे कि अभी देख लो यहाँ पर मैं मतलब बीच रास्ते से जा रहा था यार, और मैं जा रहा हूँ ट्रेड जोन, ठीक है ना। तो ट्रेड जोन से होगा यहाँ पे जो भी कुछ ट्रांसफ़र होगा। तो दोनों जगह का समझा दिया, वहाँ पे मेल बॉक्स में मिलेगा और यहाँ पे ट्रेड जोन से ट्रांसफ़र होगा। तो ये अच्छी बात रही कि मुझे रास्ते में एक वायरस सैंपल मिल गया है, ठीक है। तो ये ट्रांसफ़र हो सकता है, इतना मुझे पता है, वायरस सैंपल ट्रांसफ़र होता है। तो अभी देखो ट्रेड जोन में आपको यहाँ पे जाना है, आगे की साइड में चलना है। बिल्कुल मैं आपको क्लियरली बता दूंगा सब कुछ कि कैसे कैसे ट्रांसफ़र होता है। चलो तो अभी थोड़ा सा आगे और जाता हूँ यार, मेरी स्पीड थोड़ी कम हो जाती है बार बार में। चलो तो अभी देख लो यहाँ पे आपको आना है और यहाँ से आप ट्रांसफ़र कर सकते हैं। यही जगह होती है जहाँ से आप कुछ भी ट्रांसफ़र कर सकते हैं। अब मैं बता दूँ आपको, ये होता है पार्सल लॉकर, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, ये मतलब भेजने का काम करता है ऑपरेशन बेस में। तो अभी ये सोशल सर्वर है ना, इसीलिए ये मतलब मेरी जो मतलब वायरस सैंपल है मेरे पास में वो जा नहीं रहा है। अगर ऑफिशियल सर्वर होता तो वायरस सैंपल अभी तक ट्रांसफ़र हो चुका होता।
अब मैं बता दूं आपको, देखो एक बार मैंने तो मतलब आप सभी को दिखाने के लिए सोशल सर्वर चुना है, तो आप कभी भी ट्रांसफ़र करो तो ऑफिशियल सर्वर ही खेलना। अब यहाँ के बारे में बता देता हूँ, जो पार्सल लोकर होता है इसमें आप मतलब जैसे कि वायरस सैंपल ही अभी मैं लेकर आया, समझ लो एक बार, तो वायरस सैंपल है मेरे पास में, और इसके लिए इसको ट्रांसफ़र अगर आप करोगे तो आपके पास में लगभग 160 स्पेयर भी होने चाहिए, नहीं तो ये ट्रांसफ़र नहीं होगा। तो कभी भी आप ऑफिशियल सर्वर में ट्रांसफ़र करने के लिए जाओ ना, तो आपके बैग में स्पेयर भी रखना, ठीक है, तभी ये ट्रांसफ़र होगा, नहीं तो बिना स्पेयर के ये ट्रांसफ़र नहीं होगा। ओके, तो चलो इतनी बात भी आप सभी को मैंने समझा दी है कि कहाँ से ये ट्रांसफ़र होगा और कहाँ पे आपको मिलेगा ऑपरेशन बेस में। ये दोनों बातें तो आपने अच्छे से समझ ली। और मतलब इसमें क्या लगता है, एक तरह से फ़ीस लगती है, जो ये पार्सल लोकर होता है ना, ये फ़ीस लेता है ट्रांसफ़र करने के लिए 160 70 स्पेयर ऐसे मतलब होता है यार। तो आप देख लेना, लगभग 200 से नीचे स्पेयर लगेंगे, उससे ज़्यादा तो नहीं लगेंगे, तो आप ट्रांसफ़र कर लेना, इतना तो आपको मैंने बता दिया। अब मैं बता देता हूँ आपको कि काफ़ी लोग पूछते हैं कि आयरन बार, स्टील बार या फिर स्टोन, वुड, ये अगर सर्वर से भेजनी है ऑपरेशन बेस में तो कैसे भेजे। तो देखो मैं बता दूँ आप सभी को कि ये पहले ट्रांसफ़र होती थी, लेकिन अब ट्रांसफ़र नहीं होती। मतलब सभी लोग यही बोलते हैं कि अब ट्रांसफ़र नहीं होता है आयरन बार, स्टील बार या फिर वुड, स्टोन, ये सब कुछ ट्रांसफ़र नहीं होता है। ट्रांसफ़र होने वाली जो चीज़ें हैं मैं उन्हीं का नाम बताता हूँ आपको कि ट्रांसफ़र आप क्या कर सकते हो, वही ऑपरेशन बेस में मतलब काम भी आती है। क्योंकि देखो स्टोन तो ऑपरेशन बेस में मिल जाता है, वुड भी मिल जाएगी और आयरन बार, स्टील सब कुछ मिलता है ऑपरेशन बेस में भी। तो अभी मेन बात है कि जैसे कि अभी मुझे अपनी गैराज का लेवल 15 करना था, तो वो कैसे होगा, क्योंकि मेरे पास में मतलब स्टोरेज बॉक्स नहीं था और मुझे स्टोरेज बॉक्स की ज़रूरत थी। तो मतलब देखो पहले तो मैं जो वेंडिंग मशीन है ना ऑपरेशन बेस में, उससे कुछ भी बाय कर लेता था, लेकिन अभी क्या है जो ट्रेड टिकट है वो काफ़ी कम मिल रहे हैं, तो इसीलिए वेंडिंग मशीन से कुछ भी बाय कर ही नहीं सकता हूँ। तो इसीलिए अब क्या है दिक्कत ये आ गई कि मतलब अब तो ऑफिशियल सर्वर में खेल के और मतलब जो स्टोरेज बॉक्स है उसको ट्रांसफ़र करना पड़ेगा, उसी के बाद में मैं गैराज को अपग्रेड कर सकता हूँ। तो अब मैं बताता हूँ कि क्या-क्या चीज़ें ट्रांसफ़र हो सकती है। जैसे कि वायरस सैंपल अभी मैंने बताया आपको, ये ट्रांसफ़र आप कर सकते हैं, स्टोरेज बॉक्स ट्रांसफ़र कर सकते हैं, इसी के साथ साथ टूल बॉक्स एक मतलब होता है यार छोटा सा, उसको भी आप ट्रांसफ़र कर सकते हैं। इसी के साथ साथ जो आप मतलब ईजी को किल करते हैं ना, तो ईजी को किल करने के बाद में आपको म्यूटेंट सेल मिलता है, तो वो भी आप ट्रांसफ़र कर सकते हैं। ऐसे कुछ आइटम है उनको ट्रांसफ़र आप कर सकते हैं, बाकी चीज़ों को ट्रांसफ़र नहीं कर सकते। देखो मैंने इन्हीं पे ट्राई किया है तो इसलिए मैं इनके बारे में बताऊंगा। और वैसे भी ऑपरेशन बेस में सिर्फ इन्हीं चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है। जैसे कि अभी समझ लो इंजन होता है, इंजन भी हमें सर्वर में कभी-कभी मिल जाता है। हम जैसे किसी बेस पे रेड करते हैं ना कोई चाइनीज के पे, तो उनके बेस में ज़्यादातर ऐसा इंजन विंजन ये सब कुछ मिल जाते हैं। रेसिपी, रेसिपी भी ऐसे ही मिलती है। मैंने एक बार देखा था एक चाइनीज के बेस पे रेड किए थे, तब मुझे 4-5 रेसिपी भी मिल गई थी, तो वो भी ट्रांसफ़र हो सकती है ऑपरेशन बेस में।
अब मैं बताता हूँ कि जैसे कि स्टोरेज बॉक्स है और टूल बॉक्स है और रेसिपी है, ये सब कुछ आखिर मिलता कहाँ है। तो देखो मैं बताऊँ आपको, आप मतलब रिसर्च सेंटर पे गए होंगे, क्रूड ऑयल बेस पे गए होंगे या फिर फैक्ट्री पे गए होंगे सर्वर में, तो वहाँ पे आपको एक बोट दिखाई देता होगा हमेशा। तो उस बोट को जब आप किल करोगे ना, तो उसको किल करने के बाद में आपको कभी रेसिपी मिलेगी, तो कभी आपको स्टोरेज बॉक्स मिलेगा, तो कभी आपको टूल बॉक्स मिलेगा। तो ये सभी उनमें ही मिलते हैं और कहीं पे नहीं मिलेंगे। आप सोचो कि रूम में मिल जाएगा, रूम लूटिंग करने से नहीं मिलेगा, ड्रम तोड़ने से नहीं मिलेगा। ये सिर्फ आपको वही बोट किल करने पड़ेंगे जो रिसर्च सेंटर पे रहता है, फैक्ट्री पर रहता है, क्रूड ऑयल बेस पे रहता है। वहाँ पे आपने देखा होगा ऑफिशियल सर्वर में ज़्यादातर, अब तो मतलब यार दिखाई देना ही बंद हो गए वो, क्योंकि मतलब बंदे किल कर देते हैं, लेकिन कभी-कभी मतलब मिल ही जाते हैं वो, तो उनको किल कर लेना, उनमें आपको ये सब कुछ मिल सकता है। जैसे अभी मैंने आपको ऑपरेशन बेस में दिखाया था मेल बॉक्स जाकर, मतलब बना बनाया मेरे उसमें ऑपरेशन बेस में लगा हुआ है। उसके बाद में मैंने आपको ये बता दिया है कि कहाँ से लूट ट्रांसफ़र होती है सर्वर में आके। अब उसके बाद में मैं एक और चीज़ बता देता हूँ, जैसे कि अभी मैं रिसर्च सेंटर जाता हूँ और वहाँ पे वो बोट रहता है, जैसे कि उसका नाम होता है क्लाउन। तो अगर वो होगा तो मैं आपको दिखा दूंगा, और बाई चांस अगर वो नहीं है, कोई बंदा अगर किल करके चला गया होगा उसको, तो फिर यार मैं मतलब दिखा नहीं पाऊँगा। लेकिन मैं एक मतलब ट्राई के लिए देखने जा रहा हूँ कि शायद अगर वो मिल गया तो अच्छी बात है। वैसे यार दोस्तों मेरी बात से ही आप लोग समझ गए होंगे कि यार वहाँ पे सच में रिसर्च सेंटर पे एक बोट रहता है, और कई बार हम लोग उससे किल भी हो जाते हैं। मतलब किसी के पास में तो मचेट रहता है, किसी के पास में वुड क्लब रहता है, तो ये अलग-अलग जगह रहते हैं बोट। मैंने पहले बता दिया आपको, जैसे कि कोई फैक्ट्री पर रहता है और कोई क्रूड ऑयल बेस पे और कोई रिसर्च सेंटर पे। लेकिन रिसर्च सेंटर पे जो बोट रहता है ना, उसको अगर आप किल करोगे तो आपको ज़्यादातर स्टोरेज बॉक्स मिल जाएगा, क्योंकि जो रिसर्च सेंटर होता है वहाँ पे होता है क्लाउन, और क्लाउन में ज़्यादातर स्टोरेज बॉक्स मिल जाता है। बस आपको एक ही बात ध्यान में रखनी है, आपको कोई भी सोशल नहीं खेलना है, जो भी खेलना है ऑफिशियल सर्वर खेलना है अगर आपको ये सब कुछ ट्रांसफ़र करना है तो, ठीक है। तो ट्राई ऑफिशियल सर्वर में ही करना। तो चलो यार दोस्तों, अभी मैं जा रहा हूँ रिसर्च सेंटर पे और वहाँ पे मैं आपको दिखा दूंगा कि मतलब क्लाउन वहाँ पे रहता है, ठीक है। तो वो मैं बता दूंगा आपको कि मतलब बोट कौन सा है, ठीक है। वैसे एक ही बोट रहता है, लेकिन काफ़ी जो न्यू प्लेयर है उनको पता नहीं होगा शायद, तो इसीलिए मैं बताऊंगा खुद जाके। अब बस बात अच्छी यही रहे कि वो मुझे मिल जाए यार क्लाउन, नहीं तो नहीं मिलेगा तो फिर उसके बाद मैंने आपको वैसे ही समझा दिया है कि एक बोट रहता है, उसको किल करोगे तो आपको मिल जाएगा सब कुछ। लेकिन यह है कि बोट वो इतनी भी आसानी से किल नहीं होगा, उसको ग्लिच करना पड़ेगा पहले आपको, उसके बाद में आप उसको किल कर सकते हैं।
अब दोस्तों देखो, वैसे तो मैंने अभी पहले बताया आपको कि मुझे एक स्टोरेज बॉक्स की ज़रूरत पड़ती है, जो कि एक वाइट कलर का होता है, छोटा सा दिखाई देगा आपको डब्बे टाइप का। तो मतलब <laughs> उसको ये कह सकते हैं कि वो टिफिन टाइप का दिखाई देता है मुझे तो। तो वो अभी तक मुझे नहीं मिला है किसी भी ऑफिशियल सर्वर में, क्योंकि मैंने काफ़ी रैंक सर्वर खेले, लेकिन जब भी मैं जाता हूँ ना रिसर्च सेंटर पे तो वहाँ पे मुझे मिलता ही नहीं है यार क्लाउन। अब यार दोस्तों देखो, क्लाउन के बारे में इतना सोचने वाली बात नहीं है, क्योंकि रिसर्च सेंटर ही खुद ही लूटेड मिलता है, तो क्लाउन कहाँ से मिलेगा यार ऑफिशियल सर्वर में। आप लोग देखते होंगे, जैसे कि मैं रैंक्स या मिक्स ज़्यादातर खेलता हूँ, तो उसमें मैंने काफ़ी टाइम से मैं देख रहा हूँ, काफ़ी सर्वर खेल रहा हूँ और मुझे हमेशा ईजी मिलता ही नहीं है, किसी भी सर्वर में खेल लूँ सिया मिक्स में, तो उसमें ईजी तो मिलना बंद हो गया। इसी के साथ साथ एवेंजर भी कभी नहीं दिखता मुझे, तो इसलिए क्लाउन तो मिलना दूर की बात है यार, ये तो छोटा मोटा बोट है फिर भी। मतलब यार अब ऑफिशियल सर्वर के हालात थोड़े ज़्यादा बिगड़ चुके हैं यार, लूट ही मिलना बंद हो गई है। तो चलो यार दोस्तों, यहाँ पे मैं रिसर्च सेंटर पे आया था आपको क्लाउन दिखाने, लेकिन सोशल में भी किसी ने किल कर रखा है यार क्लाउन को। चलो यार कोई बात नहीं, मैंने पहले आपको जानकारी दे दी, बस ऑफिशियल सर्वर में आपको किल करना है क्लाउन को मौका देख के, और आप फिर ट्रांसफ़र कर सकते हो स्टोरेज बॉक्स। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। अगर आज का ये वीडियो आप सभी को पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, और जिन भाइयों ने अभी तक भी हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो यार जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए। हम मिलेंगे एक और न्यू गेम प्ले में, तब तक के लिए गुड बाय।